मैच जीत तो गया है pakistan, लेकिन बहुत सी चीज़ें हैं जिस पे pakistan को अब वर्क करना पड़ेगा। डिटेल से बात करेंगे Pakistan versus Zimbabwe first ODI, Pak versus Zim first ODI 2020 analysis highlights आपको इस वीडियो में देंगे। pakistan जीता तो है, लेकिन यही कोई बड़ी team होती, साउथ अफ्रीका की team होती तो pakistan ये मैच बहुत आसानी से हार चुका होता। pakistan अपनी फुल team के साथ दिया और जिम्बाब्वे ने pakistan को टफ टाइम दिया, बहुत ज़्यादा टफ टाइम दिया। कह सकते हैं आप, जिम्बाब्वे और pakistan का मैच हो रहा है और जिम्बाब्वे एक स्टेज पर लग रहा है कि pakistan से जीत सकती है। इस पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं pakistan की पहले बैटिंग हुई। pakistan की cricket team made around two eighty four to eighty run Pakistan cricket team ने बनाए। इमाम उल हक 57 पे I think out हुए, रन आउट हुए इमाम उल हक, वो मुझे बहुत बुरा लगा। इमाम उल हक सेट बैठे हुए हैं, इमाम उल हक थोड़ी और देर अगर बैटिंग करते तो Imam ul Haq could had gone on, could had made a 80 90, but he got out on a wrong point. जब वो आउट हुए उस वक्त pakistan की ग्रिप में मैच था, अगर वो और थोड़ी देर रहते तो pakistan इससे ज़्यादा रन बना सकता था। उस वक्त नहीं था, थोड़ा सा शफल हो रहा था, लेकिन अगर वो थोड़ी देर और रहते ना तो ये 300 बना सकता था। यहाँ पे pakistan को चाहिए था, जिम्बाब्वे ने जैसी एंड में बॉलिंग की थोड़ी सी अच्छी की शुरू में, मॉइस्चर भी था पिच में, थोड़ा बॉल सीम भी हो रहा था, लेकिन बाद में आके जैसे जिम्बाब्वे ने बॉलिंग की तो उसमें pakistan को पिच भी इजी हो जा रही थी। जैसे डे प्रोग्रेस हो रहा था, pakistan को 300 करने थे, क्योंकि अगर यहाँ पे साउथ अफ्रीका होता तो pakistan ने 220 से ज़्यादा नहीं कर पाने थे। ये मैं आपको बता सकता हूँ, ये जिम्बाब्वे था इसलिए 280 हुए, फिर भी 10-15 रन शॉर्ट रहे। इमाम को थोड़ी देर और खेलना चाहिए था। हारिस सोहेल ने अच्छी बैटिंग की, हारिस सोहेल स्कोर 71 वर्सेस जिम्बाब्वे, बाकी कुछ खास ना हो पाया। इमाम ने एंड में आगे फिनिशिंग की, कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस pakistan की जानिब से नहीं नजर आई। उसके बाद अगर आप बात कर लें बैटिंग करने आई जिम्बाब्वे की team, स्टार्ट काफी अच्छा हुआ, 18 ओवरों में अराउंड 100 रन बन चुके थे, एक, दो विकेट तीन शायद गिरी हुई। उसके बाद थोड़ा सा pakistan, उस वक्त जिम्बाब्वे के पास गेम थी 50-50 हो गया था। उसके बाद pakistan ने थोड़ा सा कंट्रोल किया जिम्बाब्वे की team को, but if Pakistan couldn't had control Zimbabwe in this first ODI उस टाइम पे, तो ये मैच जिम्बाब्वे के पास जा रहा था। 2-3 विकेटें ली उस, उस वक्त, लेकिन एंड में फिर ब्रेंडन टेलर और I don't M से उनका नाम शुरू होता है, मजन समथिंग लाइक that, तो उन्होंने एंड में आके अच्छी परफॉर्मेंस दी, मतलब कि थोड़ा सा लेट एक्सेलरेट करने में हो गए, अगर थोड़ा पहले करते तो शायद सिचुएशन डिफरेंट होती। और
Sorry for a technical problem over here. I was saying that शायद ब्रेंडन टेलर ने जो 100 किया वो अगर थोड़ी सी और तेज़ी से करते तो सिचुएशन डिफरेंट होती, but congratulations for Brendan Taylor for a fantastic 100. He played beautifully well.
It was just fantastic from Brendan Taylor and it was a thriller game.
आप जीत गए, लेकिन काफ़ी चीज़ें जो आपने अगले मैच में देखती है। Pakistan versus Zimbabwe first ODI Pakistan जीत तो चुके हैं, लेकिन अब आपने फ्यूचर में देखना है, आप अपनी फुल फ्लेज team के साथ गए थे। अगर आप गए होते यंगस्टर्स के साथ, आपने खुशदिल शाह को मौका नहीं दिया, उस्मान कादिर को नहीं दिया। If you had went with your youngsters और pakistan 20-25 रन से जीतता या बेशक 10-15 रन से भी जीतता, we had expected that, but इतने मार्जिन से जीता, आपकी फुल फ्लेज team थी। बॉलिंग का शुक्र है इसमें, बैटिंग ने भी एंड में सही किया, शुरू में नहीं हो पाया वो, बाबर आजम जल्दी आउट हो गए, इमाम उल हक जिस पॉइंट पे आउट वो क्रंच मोमेंट थी, इतनी बुरी बैटिंग भी नहीं थी, बट 10 रन और होने चाहिए, 10-20 रन। मैं बात कर रहा हूँ, अगर यही पिच होती, यही वेन्यू होता और ये pakistan की लाइनअप होती और वो खेल रही होती साउथ अफ्रीका के साथ या इंग्लैंड के साथ, तो आपको भी पता है रिजल्ट क्या होना था इस मैच का। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू में अगर आप बात करें तो pakistan ने कोई अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी। ओके, Zimbabwe को हरा दिया at the end of the day, but you have many cons out of that as well. बहुत सी चीज़ें जो आपने अभी भी ठीक करनी है। तो अब देखते हैं कैसे pakistan ये चीज़ें ठीक करती है और बाबर आजम क्या करते हैं, यंगस्टर्स को मौका देते हैं कि नहीं, क्योंकि मैच एंड में, मतलब कि एंड में नहीं, मैं कुछ पॉइंट्स पे फंसा हुआ था मैच। बैटिंग मॉइस्चर था पिच में, आई एग्री, बट होने चाहिए थे 10-15 रन ज़्यादा होने चाहिए थे। लुकिंग ऑन इट वो Zimbabwe, साउथ अफ्रीका होता तो ये रन भी चेज हो सकते थे और बहुत कुछ और हो सकता था। बॉलिंग में फुल फ्लैश थी, शाहीन ने बहुत अच्छी बॉलिंग की, I actually agree on that. तो that was all for today. I hope you like this video. If you like this video subscribe to our channel.